दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे ट्रेडिंग के लिए एक लेटेस्ट जनरेशन PC Build करेंगे, जिसके अंदर तीन, चार या फिर छह या फिर आठ तक जो है आप मॉनिटर कनेक्ट कर सकें, ऐसा PC Build करने की हम लोग कोशिश करेंगे। उसके अंदर आपको क्या-क्या बाय करना पड़ेगा और वो किस बजट में होगा। हम लो से लेकर के थोड़ा हाई तक भी चलेंगे, लेकिन सभी के अंदर हम लोग क्वालिटी मेंटेन करेंगे ताकि उसको अपग्रेड भी कर सके आगे चल करके। और आज वो PC Build करते हैं आप तो वो जो है कुछ सालों तक आपका साथ देगा। इसीलिए हम लोग सारी चीज़ें लेटेस्ट से लेटेस्ट लेकर के चलेंगे, जिसके अंदर बहुत सारे मॉनिटर भी आप कनेक्ट कर पाएंगे। वो आपके रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा, उस तरीके से आप उसको अपग्रेड करते हुए चले जाएंगे। समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर हम लोग ऐसा पार्ट्स यूज करने वाले हैं, ऐसा कार्ड्स यूज करने वाले हैं जिस पर आप फोर के भी आउटपुट ले पाएंगे और ट्रेडिंग का काम बहुत ही क्लियरिटी से आप कर पाएंगे। उस पर फोर के मॉनिटर भी आप जो है कनेक्ट करा करके बेहतर ढंग से आप जो है उस पर काम कर सकेंगे, क्योंकि ट्रेडिंग के अंदर जो टेक्स्ट वगैरह होता है वो ब्लैक के ऊपर व्हाइट आता है, बहुत छोटे-छोटे होते हैं, ताकि क्लियर वो आपको दिखाई दे सके। इसके लिए टू के फोर के मॉनिटर भी आप लगा सके, यानी कि बिल्कुल भी सब कुछ अपग्रेडेड होगा। बस वीडियो के साथ अंत तक बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें ताकि सभी लोगों की रिक्वायरमेंट पूरी होती रहे। कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही मैं वीडियो लेकर के आता हूं। सबसे पहले अगर हम Processor की बात करें तो इसके अंदर मैं तीन Processor की बात करने वाला हूं। आप अपने बजट के हिसाब से आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। और इन Processor की अगर हम बात करें तीनों, तो तीनों में से कोई सा भी Processor आप जो है सेलेक्ट कर लेंगे। बाकी Motherboard से लेकर के जो सारी चीजें हम लोग लगाने वाले हैं वो सब एक ही होने वाला है। आप यहां पर Processor अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लें। अगर बजट टाइट है तो ट्रेडिंग के लिए बहुत हैवी हमें Processor की जरूरत नहीं है, ट्रेडिंग का काम कर लेगा। तो यहां पर सबसे कम, अगर बजट आपका कम है तो I three का ट्वेल्थ जनरेशन यानी कि ट्वेल्व वन हंड्रेड एफ आप लगा सकते हैं। हम एफ सीरीज का जो है हम इसके अंदर Processor लगाएंगे, क्योंकि हमको ग्राफिक कार्ड लगाना है। ग्राफिक कार्ड इसलिए लगाना है कि मॉनिटर हमें ज़्यादा कनेक्ट करना है, मॉनिटर की कनेक्टिविटी हमें ज़्यादा चाहिए, इसलिए ग्राफिक कार्ड लगाना है। तो अगर ग्राफिक कार्ड लगाना ही है तो हम एफ सीरीज का अगर Processor लगाते हैं तो यहाँ पर हमारे कुछ पैसे बच जाते हैं, क्योंकि विदाउट एफ अगर हम लगाते हैं तो वहाँ पर पैसे ज़्यादा लगते हैं और उसका हमें यूज़ भी होने वाला नहीं है, इसीलिए एफ सीरीज का ही हम Processor यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। ट्वेल्व वन हंड्रेड एफ जो Processor है ये फोर पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ तक टर्बो बूस्ट में जाता है, जो कि बहुत अच्छा Processor हो सकता है। बिल्कुल भी फिलहाल आपका काम कहीं पर ऐसा नहीं लगेगा कि ये Processor दब रहा है, क्योंकि ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस निकाल करके दे देता है। तो आप बिल्कुल इसको लगा सकते हैं। इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो नौ हज़ार सात सौ अस्सी रुपये आज के रेट में दिखा रहा है। ये प्राइसेस हमेशा ऊपर नीचे होता रहता है, तो कभी भी करंट प्राइस जानना है तो वीडियो के नीचे लिंक है, उस पर आप क्लिक करें, लेकिन वीडियो को पूरी जरूर देखें। इसमें हम बात करेंगे कि कौन सा आपके लिए बेहतर हो सकता है। तो अगर बजट दस हज़ार के अंदर अंदर ही है Processor का तो आप इसको बाय कर सकते हैं। कॉपी पेन उठाएं, एक बार जो है पूरा कैलकुलेशन करके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपके बजट के अंदर कौन सा आ रहा है। तो दस हज़ार के अंदर अंदर अगर Processor चाहिए तो आप ये वाला बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन का आप लगा सकते हैं। अगर बजट थोड़ा सा है आपका पंद्रह हज़ार तक पहुंचना चाहते हैं तो आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन यानी कि I five twelve four hundred F लगा सकते हैं। ये बहुत अच्छा Processor है, एटीन एम कैच के साथ में आता है, four point four zero gigahertz clock पे जो है ये काम करता है। और D D R four, D D R five कोई भी लगा सकते हैं, वो Motherboard के ऊपर डिपेंड करेगा। कहीं ना कहीं मिला जुला करके एक बहुत अच्छा Processor ये आपके लिए हो सकता है। सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड्स का Processor होता है, तो मल्टीटास्किंग में बहुत अच्छा आपका साथ देने वाला है, बहुत अच्छा हेल्प करने वाला है। तो अगर पाँच हज़ार बजट आपके लिए ज़्यादा नहीं है तो आप, मैं ये कहूँगा कि अगर आप इसको बाय कर लेते हैं तो बात ही बिल्कुल भी अलग हो जाएगी। बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का ट्रेडिंग के लिए पीसी आपके लिए बन करके ये रेडी हो जाएगा। ये पंद्रह हज़ार रुपये में ये Processor आपको मिल जाता है। और थोड़ा सा अपग्रेड चाहते हैं अगर आप तो आई फाइव का थर्टींथ जनरेशन भी बाय कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा, बाकी सारी चीज़ें वहीं रहेंगी। तो ये आपको पड़ेगा बीस से बाईस हज़ार के बीच में हमेशा जो है वेरी कर रहा होता है। आई फाइव का थर्टीन फोर हंड्रेड एफ सीरीज का ये भी फोर पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक जो है टर्बो बूस्ट में ये काम करेगा, जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस ये देने वाला है। यानी नियर अबाउट अगर हम बात करें तो दस, पंद्रह, बीस ऐसे है, पाँच पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंसेस आने वाला है। तो आपके लिए ये ट्रेडिंग के लिए किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा आई फाइव लेते हैं तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस बेहतर मिलेगा ही, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन I three में भी आपका टोटल काम हो सकता है। इस तरीके से आप Processor को सेलेक्ट करें। अब हम बात करते हैं Motherboard पर। तो अगर आपको ग्राफिक कार्ड सिंगल लगाना है तो Motherboard आपका बहुत ही सस्ता पड़ जाएगा। अगर आपको तीन Monitor लगाना है तो भी आप सिंगल ग्राफिक कार्ड लगा करके आपका काम हो सकता है। चार अगर Monitor लगाना है तो भी आपका सिंगल ग्राफिक कार्ड लगा करके जो है आपका काम हो सकता है। कौन सा ग्राफिक लगाएंगे, कौन सा ग्राफिक इस काम के लिए यानी ट्रेडिंग के लिए अभी बेहतर साबित हो रहा है, हम लोग उस पर भी बात करेंगे। तो अगर सिंगल कार्ड ही अगर आपको लगाना है, डबल कार्ड नहीं लगाना है, डबल कार्ड का मतलब अगर छह डिस्प्ले लगाना होगा तो भी आपको डबल ग्राफिक कार्ड लगाना होगा। चार से ज्यादा ऊपर अगर आप Monitor लगाना चाहेंगे तो दो ग्राफिक कार्ड आपको लगाने पड़ेंगे, अन्यथा आपका काम नहीं होगा। तो यहां पर अगर हम बात करें तो सिंगल ग्राफिक कार्ड के लिए तो आसूस का प्राइम एच सिक्स टेन एम ले सकते हैं। ये सस्ते में बहुत अच्छा Motherboard आपके लिए हो सकता है। डी डी आर फोर रैम इसके अंदर लगेगी, M dot two N V M E का स्लॉट इसके ऊपर मिल जाता है, दो M dot two N V M E जो है इस पर लगा सकते हैं और अपने काम को मस्त इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको एक से ज्यादा ग्राफिक कार्ड लगाना है तो Motherboard का प्राइस भाग जाएगा। उसके लिए आप आसूस का प्राइम जेड सिक्स नाइन्टी लगा सकते हैं। इसके ऊपर तीन स्लॉट जो है एक्स सिक्सटीन के दिए हुए हैं, जिसपे आप जो है तीन तीन ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं, बाकी दो ग्राफिक कार्ड और एक और कुछ भी लगा सकते हैं। और इस पर जो है M dot two N V M E का तीन तीन एस एस डी आप लगा पाएंगे। बहुत ही हैवी है और इसका प्राइस बीस से बाईस हज़ार के बीच में जो है वेरी कर रहा होता है। लेकिन इतना बजट नहीं है, थोड़ा सा कम में ही जो है आप एक से ज़्यादा ग्राफिक कार्ड लगाना चाहते हैं तो आसूस प्राइम के अंदर ही जो है आप बी सेवन सिक्सटी एम ले सकते हैं। ये सत्रह हजार, सोलह से सत्रह हजार के आसपास में पड़ेगा और ये रेडी है बिल्कुल भी थर्टींथ जनरेशन Processor के लिए। तो थर्टींथ जनरेशन Processor अगर आपको बाय करना है तो कहीं ना कहीं आप इसको बाय कर सकते हैं, दोनों ही लग जाएगा, ट्वेल्थ जनरेशन और थर्टीन जनरेशन दोनों ही इसमें लग जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहीं पर आप देख सकते हैं, अगर आपको सिंगल ग्राफिक कार्ड लगाना है, तीन या चार से अगर आपको काम चलाना है तो यहीं पर आपका सात हज़ार रुपये का Motherboard पड़ रहा है। और वहीं पर अगर एक से ज़्यादा ग्राफिक कार्ड लगाना है आपको, चार से ज़्यादा डिस्प्ले जोड़ना है तो Motherboard वहीं पर आपको सोलह सत्रह अट्ठारह हज़ार तक का लेना पड़ सकता है। ये कॉस्ट जस्ट डबल हो जा रही है। तो ये आपको देखना पड़ेगा, आपको डिसाइड करना पड़ेगा अपने बजट के हिसाब से। मैं सारे ऑप्शंस आपके सामने रख रहा हूं। उसके बाद अब हम मेन चीज ग्राफिक कार्ड की बात कर लेते हैं। तो अगर आपका काम दो या फिर मैक्सिमम तीन अगर डिस्प्ले से काम चल जाता है तो आप जो है क्वाड्रो टी फोर हंड्रेड आप लगा लेंगे। तो इसके अंदर तीन डिस्प्ले के लिए जो है मिनी डिस्प्ले पोर्ट आता है और टी सिक्स हंड्रेड में जो है चार पोर्ट आपको देखने को मिलेगा। तो तीन से अगर काम चल जाता है तो दस से बारह हजार रुपए में ये ग्राफिक कार्ड आता है आपको। ग्राफिक कार्ड चार जीबी का आ जाता है, जी डी डी आर सिक्स वाला। ये बहुत अच्छा काम करता है, खास करके इस टाइप के जो काम होते हैं उसके अंदर एनवीडिया क्वाड्रो का टी फोर हंड्रेड या टी सिक्स हंड्रेड बहुत ही उम्दा काम करता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। दस से बारह हजार रुपये में टी फोर हंड्रेड मिल जाएगा और सोलह सत्रह हजार के आसपास में जो है ये आपको टी सिक्स हंड्रेड पड़ता है। अभी फिलहाल रेट बढ़ा हुआ है, ये प्राइसेस हमेशा ऊपर नीचे होते रहते हैं। और जो टी फोर हंड्रेड है ये दस हज़ार के आसपास में मिल जाता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या डिसाइड करते हैं। अगर छः से ज़्यादा कभी नहीं चलाना है तो टी फोर हंड्रेड दो आप लगा देंगे तो आपको तीन तीन करके छः डिस्प्ले लगा सकते हैं। और अगर छः से ज़्यादा अगर आपको लगाना होगा तो आपको टी सिक्स हंड्रेड में जाना होगा, जिसके अंदर चार चार मिलेंगे। तो दो अगर पोर्ट लगा देते हैं तो उसके अंदर आठ डिस्प्ले आप जो है कनेक्ट कर पाएंगे फ्यूचर के अंदर। ये बेनिफिट आपको होने वाला है। तो यहाँ से यानी कि दस हज़ार और सत्रह अट्ठारह हज़ार में ये डिफरेंसेस है जो कि आपको लगाना होगा। और इससे बेहतर ग्राफिक कार्ड जो है आपको स्टॉक ट्रेडिंग के लिए दूसरा नहीं मिलेगा। इसका कैलकुलेशन सिस्टम बहुत अच्छा होता है। इस टाइप के जितने सारे काम हैं या फिर वीडियो एडिटिंग भी अगर आप करते हैं तो इस पर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलने वाला है। तो इन दोनों ही ग्राफिक कार्ड में से आपको क्या सूट करता है, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, उससे जो है आप थोड़ा सा आपको देखना होगा। उसके बाद जो है रैम की बात करें तो चूंकि हम ग्राफिक कार्ड लगा रहे हैं तो वीडियो में वो अपना ही रैम यूज करेगा, ग्राफिक कार्ड का रैम यूज करेगा। तो इसके अंदर आठ जी बी बहुत है। आठ जी बी क्रूशियल का नॉर्मल अगर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ वाले आप लगा लेते हैं तो सोलह सौ पचास रुपये का मिलता है। लेकिन वहीं पर चाहते हैं कि नहीं हमें तो सोलह जी बी ही लगाना है ज़्यादा ही टास्किंग का काम करना है, आपको बहुत ज़्यादा टास्क ओपन करना है, फिर भी वो जो है ग्राफिक आपका संभालने वाला है, क्योंकि हम चार चार जीबी के ग्राफिक लगा रहे हैं, आठ जीबी से ऊपर की ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आप लगाना चाहते हैं तो सोलह जीबी लगाएंगे तो पैंतीस सौ रुपये के आसपास में सोलह जीबी आपको पड़ जाएगा, तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये के बीच में ये पड़ जाएगा। आप सोलह जीबी भी लगा सकते हैं, उसका भी मैंने लिंक दिया हुआ है। या फिर और बेहतरीन मेमोरी चाहिए अगर आपको रैम, तो कुर्सर वैगन्स का लगा सकते हैं। ये ऑल टाइम मेरा बहुत ही फेवरेट है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ के अंदर इसको यूज़ करेंगे, जल्दी ख़राब नहीं होती है। रैम तो वैसे भी ख़राब नहीं होती, लेकिन ये हीट नहीं होती है, इसके ऊपर हीट सिंक लगा हुआ है, जिसकी वजह से ये एडवांटेज मिल जाता है इसका। बाकी अगर हम एसएसडी की बात करें तो इसके अंदर जो है आपको कितना डाटा रखना है वो एक अलग बात है, लेकिन सिर्फ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए और अपने सॉफ्टवेयर्स के लिए अगर एसएसडी यूज़ करना चाहते हैं तो उसके अंदर आप दो सौ चालीस जीबी डब्ल्यू डी ग्रीन का जो है एस एन तीन सौ पचास आप ले सकते हैं, सस्ते में मात्र अट्ठारह सौ रुपये में मिल जाएगा। या फिर इससे बेहतर लेना चाहते हैं तो आप ब्लू में ले सकते हैं, उसमें ढाई सौ जीबी आपको जो है करीब करीब सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ रुपये का पड़ जाता है। लेकिन वहीं पर अगर यहाँ पर चार सौ अस्सी जीबी लेते हैं तो ये करीब अट्ठाईस सौ तीन हज़ार का पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा प्राइस है, सभी का लिंक मैं दे रहा हूँ। जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं उस वक्त क्या प्राइस है देखने के लिए लिंक पर जरूर एक बार क्लिक करें और अपने हिसाब से आप जो है उसको डिफाइन करें कि आपके लिए क्या सूट करता है, क्योंकि हम ये गाइड कर रहे हैं, ऑप्शन आपको खुद सेलेक्ट करना होगा आपको अपने बजट के हिसाब से। उसके बाद जो है कैबिनेट्स की बात करें तो इसके अंदर जो है फिंगर्स का एक मैं लिंक दे रहा हूं, जिसमें विथ पावर सप्लाई 450 वाट की उसके अंदर एस एम पी एस आपको मिलता है। 2500 से 3500 के बीच में वेरी कर रहा होता है, अलग-अलग बहुत सारे मॉडल हैं। स्क्रॉल करके आएंगे नीचे तो बहुत सारे मॉडल आपको दिखेंगे, जहां से आप जो है उनको बाय कर सकते हैं, जो भी मॉडल पसंद आता है। या फिर अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें कैबिनेट्स अलग से बाय करनी है, पावर सप्लाई अलग से बाय करनी है, तो मैंने उसका भी लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जो है उसको बाय कर सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से, अपने हिसाब से। और एक बार जो है इन सभी को अपने हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से कैलकुलेशन करके देखें कि क्या आपके हिसाब से सूट कर रहा है और उसके हिसाब से आप इसको जो है असेंबल करा सकते हैं। बहुत अच्छा पीसी बन करके ये रेडी हो जाएगा, जिस पे आप जो है 3 से लेकर के 8 डिस्प्ले तक कनेक्ट कर सकते हैं। ग्राफिक कार्ड वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या लगाना है। बाकी दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।